Hello friends, welcome back to LGR study. दोस्तों, बायो के कुछ ऐसे क्वेश्चंस को आज हम देखेंगे जो आपके एग्जाम में बार बार रिपीट होते हैं, यानी कि ऐसे क्वेश्चंस जो सभी एग्जाम में बार बार आते रहते हैं। इन सभी क्वेश्चंस को आज हम देखने वाले हैं। तो आप सभी बच्चे बिल्कुल कॉन्शियस होकर के क्लास को देखिएगा, साथ ही साथ जिसका आंसर आपको पता हो उस क्वेश्चन का आंसर तो आप करते ही करते चलिएगा, जिसका आंसर नहीं पता हो तो एक बार उसको माइंड में रिपीट करते चलिएगा ताकि वो जो है हमेशा आपको ध्यान में रहे और कभी भी इस प्रकार का क्वेश्चन आपके सामने आए तो इसका आंसर आप कर सकें। LGR Study पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, सेशन को लाइक नहीं किए हैं तो लाइक कर दीजिए और एक एक क्वेश्चन को अच्छी तरीके से सीखने समझने की कोशिश तो कीजिए ही कीजिएगा। तो चलिए फर्स्ट नंबर क्वेश्चन के आ, आ, पास अब हम आ चुके हैं और फर्स्ट नंबर क्वेश्चन आपका है, कोशिका में राइबोसोम का क्या कार्य है? कोशिका में राइबोसोम के कार्य की बात करें, काम की बात करें तो क्या हो सकता है भाई साहब? डीएनए का संश्लेषण करना होगा या फिर आरएनए का संश्लेषण करना होगा या फिर कार्बोहाइड्रेट का संश्लेषण करना होगा या फिर प्रोटीन का संश्लेषण करना होगा। तो आपको बता दें, कोशिका में राइबोसोम का जो काम होता है वो प्रोटीन का संश्लेषण करना होता है। क्या प्रोटीन बनाना होता है? तो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आंसर दोस्तों होने जो वाला है वो डी होने वाला है। चलिए याद रखिएगा इसको। अगले नंबर क्वेश्चन पर अब हम बढ़ेंगे। अगला नंबर क्वेश्चन है, मकड़ी का जाला किससे बना होता है? मकड़ी का जाला आपने देखा होगा इस टाइप का जो है बना हुआ रहता है, जो कि मकड़ी के द्वारा ही आपके घरों में बनाया जाता है। इसे हम इंग्लिश में स्पाइडर सिल्क के नाम से भी जानते हैं। तो ये किसका बना होता है भाई साहब, किसका बना होता है मकड़ी का जाला? जल्द से जल्द बताएंगे। देखिए, मकड़ी जब ऐसे ऐसे करके घूमती है तो उसके पीछे से जो है, उसके शरीर से जो है एक तरल पदार्थ निकलता है जो कि एक प्रोटीन होता है। और ये प्रोटीन जैसे ही बाहर इसको प्रोटीन को निकालता है मकड़ी, तो होता क्या है, हवा लगने के कारण जो है ये सूख जाता है और एक जाल का निर्माण कर लेता है। इस जाल में जो भी मक्खी वगैरह आते हैं उसको ये मकड़ी जो है फंसा करके अपना शिकार बनाती है और अपने भोजन को पूर्ण करती है। तो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आंसर जो होने वाला है, ये जाला बना किसका रहता है भाई साहब? प्रोटीन का बना रहता है। किसका? प्रोटीन का बना रहता है। तो ऐसा नहीं कि आप लोग उसको तोड़ करके खा लीजिएगा, प्रोटीन का काम करेगा, ऐसा बिल्कुल नहीं करना है। अगले नंबर क्वेश्चन पर बढ़ेंगे और अगला नंबर क्वेश्चन है, डीएनए अणुओं के संयोजन में कितने प्रकार के नाइट्रोजनी समाक्षार भाग लेते हैं? डीएनए अणुओं के संयोजन में, क्या डीएनए अणुओं के संयोजन में कितने प्रकार के नाइट्रोजनी समाक्षार, नाइट्रोजनी समाक्षार भाग लेते हैं? तो लगभग चार लेते हैं, लगभग क्या करेक्ट चार होगा, यहाँ पर डी बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। अगला नंबर क्वेश्चन आपके सामने है, वाहिनिकाएं तथा वाहिकाएं किसमें पाई जाती है? वाहिनिकाएं तथा वाहिकाएं किसमें पाई जाती है? हमने आपको एक टॉपिक पढ़ाया था जड़, रूट, उसके बाद दूसरा जो पढ़ाया था वो था स्टीम यानी कि तना, और तीसरा नंबर का जो चैप्टर था वो शायद हमने आपको नहीं कराया है। तो चलिए यहाँ पर ये दो चैप्टर ही शायद दो टॉपिक ही हमने आपको कवर कराए हैं, और इस दो में से ही आपको तना वाले में और जड़ वाले में दोनों में हमने बताया है जाइलम और फ्लोएम के बारे में। खास करके जड़ वाले टॉपिक में तो ज़रूर बताए हैं। तो इस जाइलम और फ्लोएम का काम क्या है भाई साहब? जाइलम का काम यहाँ पर जो है जल को संवहन करना, यानी कि जल को तना से लेकर के जड़ पत्ती सभी जगह जो है पहुँचाना, ये काम किसका है? जाइलम उत्तक का काम है। तो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आंसर जो होने वाला है जाइलम, इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। और वाहिका और वाहिनिकाएं जाइलम में ही पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन अब आपके सामने होगा, लेकिन उससे पहले एक बार लाइक जरूर कर दीजिएगा। ये क्वेश्चन कह रहा है मलेरिया निदान हेतु, क्या मलेरिया के निदान यानी कि मलेरिया बीमारी यदि किसी व्यक्ति को होती है तो उसको ख़त्म करने के लिए कोई ना कोई मेडिसिन्स लेते होंगे, और उस मेडिसिन्स का नाम यहाँ पर आर्टीथीटर है। क्या है? आर्टीथ आर्टीथर है, सॉरी सॉरी आर्टीथर है। और ये आर्टीथर नाम की जो मेडिसिन्स है ये प्राप्त किससे होती है, ये किससे प्राप्त होती है, ये आपको बतानी है। तो ये एक विषमपोषी जीव से प्राप्त होती है। किससे? विषमपोषी जीव से प्राप्त होती है, और इसलिए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर जो होने वाला है, सॉरी विषमपोषी जीव आ, नहीं, आ, ये जो प्राप्त होता है ये किसी न किसी पौधे से प्राप्त होता है, किसी न किसी पौधे से प्राप्त होता है, पौधों के बीज से प्राप्त होता है, इसलिए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर जो होने वाला है वो हो जाएगा बीजीय पादप से। क्या होगा? बीजीय पादप से। और इसका वैज्ञानिक नाम जो है, इसका वैज्ञानिक नाम है सिनोकना, सॉरी सिकोना, सॉरी सिकोना ऑफिसिनेलिस, सिकोना ऑफिसिनेलिस इसका नाम है। ऐसे ऐसे नाम होते हैं जो हम भी थोड़ा गचपच हो जाते हैं। तो यहाँ पर बिल्कुल परफेक्ट आंसर जो होगा, मलेरिया निदान हेतु जो आर्टीथर दवाएं हैं वो बीजीय पादप से बनते हैं। इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर याद रखिएगा, ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। अगला नंबर क्वेश्चन आपके सामने है, कुनैना जो मलेरिया के लिए एक प्रमुख औषधि है। कुनैना भी एक मलेरिया के लिए जो है अच्छा मेडिसिन है, और ये किससे प्राप्त होता है, ये किससे प्राप्त होता है? तो चलिए छठे नंबर क्वेश्चन का आंसर एक बार करके देखिए किससे प्राप्त होगा भाई साहब। छठे नंबर क्वेश्चन का बिल्कुल करेक्ट आंसर आवृतजीवी पादप से। पादप के बारे में हमने अभी आपको बताया, ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। चलिए सातवां नंबर क्वेश्चन कह रहा है लौंग है। लौंग क्या है भाई साहब? लौंग के बारे में आप सभी बच्चे जानते हैं, एक मसाला होता है, गरम मसाले में खास करके ये आपको मिल ही जाएगा। इस प्रकार का जो है लौंग रहता है, यहाँ से एक डंडियाँ रहती है आ, तो चलिए ये लौंग क्या है भाई साहब, हमने आपको पढ़ाया था तना। तना चैप्टर जब पढ़ाया था तो हमने आपको बताया था कि ये जो भाग होता है पौधे का, इसके निचले वाले भाग को जड़ कहते हैं और इसके बाद जितने भी भाग हैं इन सभी भाग को, बड़े-बड़े भाग को तना कहते हैं। और यहाँ जिसमें भी गांठ हो उसे तो तना कहा ही जाता है। तो यहाँ पर जैसे पौधे से यहाँ से यदि कोई तना निकलता है तो यहाँ पर गांठ अवश्य होगा, तो इसे हम क्या कहते हैं, तना कहते हैं। और वही बात जो है यहाँ पर लौंग के लिए उपयोग हो रहा है। लौंग जो है एक गांठ टाइप का होता है और इसलिए ये एक तना की गांठें होती है। ये इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। अगला नंबर क्वेश्चन आपके सामने है और अगला नंबर क्वेश्चन पूछ रहा है आपसे, मॉर्फिन किससे प्राप्त होती है? मॉर्फिन किससे प्राप्त होती है? देखिए मॉर्फिन का यूज कहाँ पर किया जाता है? मॉर्फिन का यूज मेडिसिन बनाने के लिए भी किया जाता है और नशा वाले लोग भी इसको यूज करते हैं। मॉर्फिन का जो यूज किया जाता है वो दर्द वाले दवा के लिए किया जाता है, साथ ही साथ थकान दूर करने के लिए वगैरह वगैरह दवा के लिए मॉर्फिन का प्रयोग किया जाता है। इसे हम अफीम के नाम से भी शायद जानते हैं। अफीम के बारे में आप सभी जानते होंगे, अफीम, चरस, गांजा ये सभी बुरी चीज़ें हैं, आ, लेकिन यहाँ पर जो है कुछ कार्य ये अच्छे कर रहे हैं। तो चलिए मॉर्फिन प्राप्त किससे होती है ये आपको बताना है। तो ये जो है पौधे के फल से प्राप्त होते हैं। मॉर्फिन पौधे के फल से प्राप्त होते हैं, तो सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर होना चाहिए। अब अगला नंबर क्वेश्चन आपके सामने है और ये क्वेश्चन क्या कह रहा है इसको भी देखने की कोशिश कीजिएगा। कवक कोशिका में संचित होने वाला खाद्य पदार्थ है। कवक कोशिका में संचित होने वाला खाद्य पदार्थ है। आप जानते हैं कि कवक एक विषमपोषी जीव है, ये तो बिल्कुल स्पष्ट है। साथ ही साथ यहाँ पर पूछा जा रहा है कि इस कोशिका में संचित होने वाला खाद्य पदार्थ क्या है भाई साहब? ग्लाइकोजन है या फिर फ्रक्टोस है या फिर ग्लूकोज है या फिर मंड है। तो आपको बता दें कि कवक कोशिका में जो ऑब्जर्व होने वाला चीज़ें हैं वो ग्लाइकोजन है। क्या है? ग्लाइकोजन है। ये एक जो है कार्बनिक कार्बन के अन्य स्रोतों से बना हुआ ये चीज़ें हैं। तो चलिए यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आंसर जो होने वाला है ग्लाइकोजन, ये कार्बोहाइड्रेट से प्राप्त होता है। चलिए अगला नंबर क्वेश्चन अब आपके सामने होगा और इसका भी आंसर आपको ही करनी है। ये क्वेश्चन क्या कह रहा है देख लीजिए। ये क्वेश्चन कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा कवकनाशी है, यानी कि कवक को नष्ट करने वाला। बहुत सारी जगह ऐसे होते हैं जहाँ से हमें कवक को जो है नष्ट करना पड़ता है, वैसे कभी-कभी उपयोगी भी होते हैं ये चीज़ें, लेकिन निम्नलिखित में से कौन सी चीज़ है जो कवकनाशी है? डीडीटी है या फिर <clears throat> बोर्डेक्स मिश्रण है या फिर काइनेटिन है या फिर इनमें से कोई ऐसा चीज़ नहीं है जो कवक को नाश कर सके। तो आपको बता दें कि कवक का जो नाश किया जाता है वो बोर्डेक्स मिश्रण के द्वारा किया जाता है। तो बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर होना चाहिए, याद रखिएगा। अगला नंबर क्वेश्चन है, हमें जीवन देने वाली ऑक्सीजन कहाँ से आती है? हमें जीवन देने वाली ऑक्सीजन आप कहेंगे सर पेड़ पौधे से आते हैं। सबसे पहले आपका यही जो है जवाब होगा। लेकिन यहाँ पर पेड़ पौधे हैं कहाँ भाई साहब? यहाँ तो है भूमि में अवशोषित कार्बोनेट से, या फिर जल से, या फिर धातुओं के ऑक्साइड से, या फिर इनमें से सभी से। तो इन ऑप्शंस में से यदि हम बात करते हैं तो इनमें आप सभी ने जो है आप सभी ज़रूर जानते होंगे H two O. H two O क्या है भाई साहब? सूत्र है किसका भाई साहब? रासायनिक सूत्र है जल का। और इसमें स्पष्ट है कि इसमें ऑक्सीजन जो है पाया जाता है। तो यहाँ पर ऑक्सीजन जो हमें इस सभी में से प्राप्त होगी वो जल में से प्राप्त होगी। तो बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। अगला नंबर क्वेश्चन जो है ये पूछ रहा है आपसे, निम्न में से पादप हार्मोन्स नहीं है। पादप हार्मोन्स जो है निम्नलिखित ऑप्शंस में से कौन नहीं है ये आपको बताना है। जिब्रेलिन नहीं है, या फिर आई आई ए ए नहीं है, या फिर फाइटोक्रोम नहीं है, या फिर फ्लोरिजन नहीं है। तो चलिए फटाफट से आंसर कीजिए, कौन जो है पादप हार्मोन नहीं है। चलिए जल्द से जल्द आंसर कीजिएगा, पादप हार्मोन निम्नलिखित में से कौन नहीं है, एक बार आंसर कीजिएगा। बारहवें नंबर क्वेश्चन का, बारहवें नंबर क्वेश्चन का बिल्कुल करेक्ट आंसर, बिल्कुल करेक्ट आंसर यहाँ पर फाइटोक्रोम होगा। क्या होगा? फाइटोक्रोम इसका बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। और आपको बता दें कि कुछ सवाल को छोड़कर जो है ये चीज़ें बनाई जाती है, तो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आंसर ये एक प्रकार का वर्णक है। चलिए अगले नंबर क्वेश्चन की बात अब हम करेंगे। अगला नंबर क्वेश्चन आपके सामने है कि पुष्पन में शीघ्रता के लिए, पुष्पन में शीघ्रता के लिए जल अवशोषित बीजों अथवा नवांकुरों को निम्न ताप उपचार कहलाता है। सॉरी, एक बार फिर से इस क्वेश्चन को यदि हम देख लें तो अच्छा रहेगा। पुष्पन में शीघ्रता के लिए, यानी कि अधिक जल्दी से जल्दी जो है पौधे में पुष्प आ जाए, इसके लिए जल अवशोषित बीज, जल द्वारा भिगाया हुआ बीज अथवा नया जो अंकुरित बीज रहता है, इसको जो है निम्न ताप उपचार कहलाता है। इसका जो तापीय उपचार होता है उसको हम क्या कहते हैं? देखिए, अंकुरण के लिए जो है उसको थोड़ा जो है टेम्परेचर में रखा जाता है ताकि जल्द से जल्दी ये जो है अंकुरित हो सके। तो इस क्रिया को हम क्या कहते हैं? इस क्रिया को हम कहेंगे भाई साहब, इस क्रिया को कहेंगे वसंतीकरण। क्या कहेंगे इसे? हम कहेंगे वसंतीकरण। तो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आंसर जो होने वाला है वसंतीकरण कहें तो बी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगले नंबर क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और अगला नंबर क्वेश्चन है प्रकाश अभिक्रिया होती है। प्रकाश अभिक्रिया जो है किसमें होती है? माइटोकॉन्ड्रिया में। जब हमने आपको कोशिका चैप्टर पढ़ाया था उसमें माइटोकॉन्ड्रिया, गोल्जी बॉडी, इन सभी चीज़ों के बारे में बिल्कुल जो है काफ़ी डिस्कस किए थे। तो यहाँ पर आपको बतानी है कि प्रकाश की अभिक्रिया जो है ये किस में होती है? माइटोकॉन्ड्रिया में होती है, हरित लवक के ग्रैना में होती है, या फिर हरित लवक के स्ट्रोमा में, या फिर राइबोसोम में, किस में जो है प्रकाश की अभिक्रिया होती है? प्रकाश की अभिक्रिया की यदि हम बात करते हैं तो बिल्कुल स्पष्ट है कि हरित लवक में प्रकाश की अभिक्रिया होती है। श्वसन वाली क्रियाएं जो होती है ये माइटोकॉन्ड्रिया में होती है, ये बातें आपको ध्यान रखनी है। चलिए अगला नंबर क्वेश्चन अब आपके सामने होगा। इस क्वेश्चन का आंसर जरूर कीजिएगा आप सभी बच्चे। पेड़ पौधे में जाइलम मुख्यतः जिम्मेदार हैं। पेड़ पौधे में जाइलम का काम क्या है भाई साहब, क्या जिम्मा मिला हुआ है इसको, भोजन बनाने का या फिर भोजन परोसने का? इस तरीके से हमने आपको बताया था। तो पेड़ पौधे में जाइलम का मुख्य काम क्या है बताइएगा। आहार वहन के लिए या फिर अमीनो एसिड वहन के लिए या फिर जल वहन के लिए या फिर ऑक्सीजन वहन के लिए। तो अभी हमने जाइलम के बारे में बात किया है कि जाइलम का काम है जल को एक जगह से दूसरे जगह पत्ती तन्ना वगैरह वगैरह में पहुंचाना। तो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आंसर जो है आप सभी बच्चे बिल्कुल आशा करते हैं कि सही आंसर किए होंगे, यानी कि सी आंसर किए होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, प्रोटीन एक वसा, सॉरी प्रोटीन एवं वसा, यहाँ पर एवं होगा, प्रोटीन एवं वसा दोनों की प्रचुरता है। प्रोटीन एवं वसा दोनों की प्रचुरता किसमें है? प्रोटीन एवं वसा दोनों की प्रचुरता किसमें है? जल्द से जल्द आंसर कीजिएगा सोलहवें नंबर क्वेश्चन का। तो चलिए सोलहवें नंबर क्वेश्चन का बिल्कुल करेक्ट आंसर कीजिएगा। प्रोटीन एवं वसा दो, दोनों की प्रचुरता जो है किसमें होती है, यानी कि कौन सा ऐसा फल है या फिर कौन सी ऐसी चीज़ें हैं, खाद्य पदार्थ हैं जिसमें दोनों चीज़ें जो है काफ़ी मात्रा में पाई जाती है, नारियल में, मूंगफली में, सोयाबीन में या फिर सूरजमुखी में। तो यहाँ पर यदि हम बात करें तो सोयाबीन में जो है सबसे अधिक प्रोटीन और वसा पाए जाते हैं। 100 ग्राम सोयाबीन आप यदि लेते हैं, 100 ग्राम यदि सोयाबीन लेते हैं तो इसमें लगभग 40 ग्राम, कितना, 40 ग्राम आपको मिलेगा प्रोटीन। 40 ग्राम क्या मिलेगा भाई साहब, 40 ग्राम प्रोटीन मिलेगा। वहीं पर यदि हम प्रोटीन फैट की बात करें तो 100 ग्राम यानी आप लेते हैं, 100 ग्राम यदि आप आ, सोयाबीन लेते हैं और इसमें प्रोटीन छांटने की बात यदि कीजिएगा तो 20 ग्राम प्रोटीन आएगा। कितना, यानी कि 40% सो, सोयाबीन में जो है आ, प्रोटीन पाया जाता है, सॉरी, और 20% वसा पाया जाता है, फैट पाया जाता है। ये बातें आप बिल्कुल ध्यान रखिएगा। अब अगले नंबर क्वेश्चन की अब हम चर्चा करेंगे और अगला नंबर क्वेश्चन क्या है, तो चलिए इसका आंसर तो हमने आपको बताया ही नहीं, इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर सोयाबीन हो जाएगा, याद रखिएगा। अगला नंबर क्वेश्चन आपके सामने है और ये क्वेश्चन पूछ रहा है आपसे, हॉकी स्टिक बनाई जाती है। हॉकी स्टिक किससे बनाई जाती है भाई साहब? हॉकी स्टिक किससे बनाई जाती है? आ, मोरसा एलवा से या फिर साल से या फिर तून से या फिर आम से। हॉकी स्टिक काफ़ी मजबूत होता है भाई साहब, ये किससे बनाया जाता है? जल्द से जल्द आंसर कीजिएगा सत्रहवें नंबर क्वेश्चन का। हॉकी स्टिक जो है ये सहतूत के पौधे से बनाया जाता है। किससे? सह सहतूत के पौधे का नाम आप लोगों ने सुना होगा। इसी से जो है इसका फूल भी काफ़ी अच्छा होता है और इसी से जो है हॉकी स्टिक बनाई जाती है। साथ ही साथ यदि हम बात करें तो हॉकी स्टिक यहाँ पर तो सहतूत का पौधा कहीं लिखा नहीं हुआ है ना, यहाँ तो आम, उसके बाद तून, साल और मोरस एलवा लिखा हुआ है। तो ये मोरस एलवा जो है ना, मोरस एलवा इसी का वैज्ञानिक नाम है, मोरस एलवा इसी का वैज्ञानिक नाम है। इसे हम कभी कहीं कहीं पर मोरिया जाली के नाम से भी, सॉरी मोरिया जाली इसका फूल है, इसके नाम से नहीं जानते हैं, मोरिया जाली इसके फूल को कहते हैं। तो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आंसर जो होगा मोरस एलवा से, यानी कि ए आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगले नंबर क्वेश्चन पर अब हम यदि बढ़ें तो ये क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है, चाय में उत्तेजक गुण इसमें उपस्थित किस एल्केलॉइड के कारण होता है? देखिए, चाय पीने का कोई ना कोई फ़ायदा तो होता होगा, नुकसान ही सही, लेकिन लोग जो पीते हैं उनको ये फ़ायदा लगता है। तो चलिए बता दीजिए कि ऐसा कौन सा चीज़ है जिसके कारण उनको लगता है कि चाय पीने के बाद हमें फुर्ती आ गई और हम जो है बिल्कुल अब आ, बिना एरोप्लेन के ही दिल्ली जा सकते हैं उड़ करके। ऐसा <clears throat> जो है फीलिंग किसी को आता नहीं है, लेकिन कुछ ना कुछ चाय में है, क्योंकि चाय के बहुत सारे लोग दीवाने हैं। तो ऐसा कौन सा चीज़ है जिसके कारण चाय पीने के बाद उत्तेजना होती है? ऐसा कौन सा चीज़ है? ऐसे चीज़ का नाम है कैफीन। चाय में जो है आपको बता दें कि लगभग साढ़े तीन प्रतिशत यानी कि थ्री पॉइंट फाइव परसेंट जो है कैफीन पाया जाता है और इसी के कारण ये सारी चीज़ें होती है। तो बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर होना चाहिए। अगला नंबर क्वेश्चन आपके सामने है, आ, समुद्री खरपतवार। समुद्री खरपतवार में निम्नलिखित में से मुख्यतः क्या पाया जाता है? समुद्री खरपतवार की यदि हम बात करते हैं तो जो भी तिनके वगैरह होते हैं समुद्र में, इसमें इससे क्या पाया जाता है भाई साहब? इसमें क्या पाया जाता है? फ्लोरीन पाया जाता है या फिर क्लोरीन पाया जाता है, ब्रोमीन पाया जाता है या फिर आयोडीन पाया जाता है। तो बिल्कुल सिंपल सा थोड़ा लॉजिकल क्वेश्चन है, थोड़ा लॉजिक लगाएंगे और आयोडीन में आप टिक कर देंगे, डी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला नंबर क्वेश्चन आपके सामने है, हम बीसवें नंबर क्वेश्चन पर अब हम आ चुके हैं। इसमें कहा जा रहा है कि चौबीसवीं हृदय किस में पाया जाता है? चौबीसवीं हृदय हमने आपको पढ़ाया था एनिमल किंगडम। क्या पढ़ाया था भाई साहब, याद यदि आपको होगा, animal kingdom, animal kingdom, animal kingdom जब हमने आपको पढ़ाया था तो उसमें आपको आ, बिल्कुल डिटेल्स में बताया था कि बहुत सारे ऐसे जीव होते हैं जिसमें आ, दो चैम्बर पाए जाते हैं, जिसके हृदय में दो चैम्बर पाए जाते हैं। बहुत सारे ऐसे भी जीव होते हैं जिसके हृदय में तीन चैम्बर भी होते हैं और बहुत सारे ऐसे भी जीव हैं जिसमें चार चैम्बर होते हैं। खास करके स्तनपायी जीव जो हैं उनमें चार चैम्बर पाए जाते हैं। तो यहाँ पर वही बात चार चैम्बर वाली बातें पूछी जा रही है कि चौबीसवीं हृदय किसमें पाई जाती है। देखिए बिल्कुल जो है क्वेश्चन को जो है घुमा फिरा करके पूछा जाता है। यहाँ पर सीधे तौर पर यदि पूछ लिया जाता है कि कौन से ऐसे जीव है जिसमें जिसके हृदय में चार चैम्बर पाए जाते हैं, लेकिन ऐसा तो बिल्कुल नहीं है। यहाँ पर लिखा हुआ है चौबीसवीं। तो चलिए जल्द से जल्द बताइएगा आ, कौन सा जीव होगा, सरीसृप होगा या फिर उभयचर होगा या फिर स्तन पाई जीव होगा या फिर मछलियों में, किसमें जो है चार हृदय का चैम्बर पाया जाता है। तो चार चैम्बर जो है ये <clears throat> स्तनपायी जीवों के हृदय में पाया जाता है। स्तनपायी जीवों के हृदय में चार चैम्बर होते हैं। ये बात हमने आपको जो है पहले भी हम बता चुके हैं आपको, तो बिल्कुल आशा करते हैं कि आप ध्यान में रखे होंगे। तो सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। अगला नंबर क्वेश्चन आपके सामने है, इक्कीसवां नंबर क्वेश्चन, निम्न में से किसमें दो प्रकार के केंद्रक होते हैं? दो प्रकार के केंद्रक होते हैं। न्यूक्लियस किसमें जो है दो प्रकार के होते हैं, ये आपको बताना है। अमीबा में, यूग्लीना में या फिर लिस्मेनिया में, या फिर पैरामीशियम में। किसमें जो है दो प्रकार के केंद्रक पाए जाते हैं? तो दो प्रकार के केंद्रक पाए जाते हैं पैरामीशियम कॉड कॉडेटम में। किसमें? पैरामीशियम कॉडेटम में दो प्रकार के चैम्बर पाए जाते हैं। तो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आंसर जो होगा वो क्या हो जाएगा भाई साहब? बिल्कुल करेक्ट आंसर जो यहाँ पर होने वाला है वो हो जाएगा, सॉरी इक्कीसवें नंबर क्वेश्चन का ए बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, ए बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, ध्यान रखिएगा। अब हम अगले नंबर क्वेश्चन पर बढ़ चुके हैं और ये क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है, क्या पूछ रहा है भाई साहब? ये क्वेश्चन आपसे क्या पूछ रहा है? जल सतह पर निश्चल उतारने वाले जंतु क्या कहलाते हैं? जल सतह पर निश्चल उतारने वाले जंतु को हम क्या कहते हैं? तो जल के सतह पर आकर के जो है निश्चल उतारना, यानी कि आप देखते होंगे कि जल के बिल्कुल ऊपर आकर के और व्हेल वगैरह मछलियाँ जो है ऐसे करके ऐसे प्लांटे मारती है, ऐसे प्लांटे मारती है, ऐसे प्लांटे मारती है। खास करके बड़े-बड़े नदियों में आप जाएंगे तो ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेगी। आ, तो यहाँ पर जो है पूछा जा रहा है कि ऐसे प्रकार के जो जीव होते हैं, जंतु होते हैं, उसको हम क्या कहते हैं? तो ऐसे जीव को हम कहेंगे भाई साहब प्लैंकटोनिक जीव। क्या कहेंगे? प्लैंकटोनिक के नाम से हम जानते हैं। इसका जो है वैज्ञानिक नाम प्लैंकटोनिक है। तो डी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। लेकिन ये कलर हमें काफ़ी बेकार लग रही है, तो फिर से हम इस कलर को चेंज करने की कोशिश करते हैं और फिर से हम आ जाते हैं इस ब्लू वाले कलर पर। तो चलिए अब हम अगले नंबर क्वेश्चन पर चर्चा करेंगे और ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है, इनमें से किस जंतु में बाह्य एवं अंतः कंकाल होते हैं? बाह्य एवं बाहरी और आंतरिक दोनों कंकाल जो है किस में होते हैं? किस में होते हैं? कॉकरोच में होते हैं जी बिल्कुल, कॉकरोच में जो है दो कंकाल होती नहीं है। आ, उसके बाद जो है केंचुआ में, मेढक में। सबसे पहले आप ये समझिए कि भाई साहब बाह्य कंकाल होता क्या है। बाह्य कंकाल यानी कि बाहरी हड्डी हम उसको कहते हैं जो हमारे शरीर के अंदर जो ऑर्गन्स है उसकी सुरक्षा के लिए दिया जाता है। जैसे हमारे मस्तिष्क की सुरक्षा के लिए ये जो खोपड़ी दिया गया है ये काफ़ी मजबूत है भाई साहब, तो इसे हम बाह्य कंकाल कहेंगे। इसे हम क्या कहेंगे? बाह्य कंकाल कहेंगे। इसी प्रकार से बहुत सारे जीव में होते हैं। तो यहाँ पर कॉकरोच में तो ऐसा होता नहीं है, उसमें बिल्कुल बाह्य कंकाल नहीं होता है। उसके बाद केंचुआ में भी नहीं होता है, मेढक में भी बाह्य कंकाल नहीं होता है, एक ही कंकाल होता है मेढक में और उसी के अंदर सारी चीज़ें होती है। लेकिन आप देखेंगे तो <clears throat> सर्प में देखेंगे तो एक आंतरिक कंकाल होता है, यानी कि ये जो रीढ़ की हड्डी होती है उसकी, इसे हम आंतरिक कंकाल कहेंगे। और मुख पर जो है उसको, उसके मुख पर भी एक खोपड़ी टाइप का होता है जो कि उसके खोपड़ी को सुरक्षित रखता है चोट लगने वगैरह वगैरह से। तो इसलिए यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आंसर जो होने वाला है सर्प यदि हम कहें तो यहाँ पर डी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका। तो डी आप सभी बच्चे टिक कर लीजिए, डी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हुआ। अगले नंबर क्वेश्चन पर अब हम चर्चा करेंगे और ये क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है, क्या पूछ रहा है भाई साहब, जल्द से जल्द बताएंगे। मधुमक्खी का इनमें से कौन सा कार्य सबसे अधिक महत्वपूर्ण है? मधुमक्खी के बहुत सारे कार्य हैं। ये जो है अपने छत्ते भी बनाते हैं, मधु भी इकट्ठे करते हैं, उसके बाद जो है पौधे में परागण का काम भी मधुमक्खी का ही है। तो यहाँ पर सबसे महत्वपूर्ण कार्य पूछा जा रहा है, मधुमक्खी का इनमें से कौन सा कार्य सबसे महत्वपूर्ण है। ये मधु बनाना, उसके बाद जो है छत्ते बनाना, ये तो आम बातें हैं, लेकिन सबसे बड़ा जो ये सहायता करती है ये पौधे के परागण में करती है। पौधे के परागण में सबसे बड़ी सहायक जीव जो है मधुमक्खी है। तो यहाँ पर बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। अब अगला नंबर क्वेश्चन जो है ये आपसे क्या पूछ रहा है भाई साहब, अगला नंबर क्वेश्चन में पूछा जा रहा है हमारे घरों के निम्नलिखित जीवों में से किन्हें हम परजीवी कह सकते हैं। हमारे घरों के कौन से ऐसे जीव हैं, यहाँ पर जो कुछ जीव दिए गए हैं इसमें से कौन से जीव को हम परजीवी कहेंगे, जो दूसरे पर आश्रित रहते हैं उसे हम परजीवी कहते हैं। मक्खियाँ हैं या फिर फ्लीज हैं या फिर मुर्गियाँ हैं या फिर छिपकलियाँ हैं। तो फ्लीज जो हो जाएगा इसका बिल्कुल सटीक आंसर होगा। तो याद रखिएगा फ्लीज एक क्या है भाई साहब, फ्लीज एक आ, <clears throat> जो है आ, मक्खी का नाम है। चलिए अगले नंबर क्वेश्चन पर अब हम बढ़ेंगे और अगला नंबर क्वेश्चन जो है ये क्या कह रहा है इसको भी हम देखने की कोशिश कर रहे हैं। हमारे कृषि एवं उद्यान पादपों के प्रमुख परागणकर्ता हैं, सॉरी ये बिल्कुल सही है, हमारे कृषि यानी कि हम जो कृषि करते हैं, खेती करते हैं <clears throat> और उद्यान के उद्यान पादपों के प्रमुख परागणकर्ता कौन है। तो ये तो हमने अभी ही बताया कि मधुमक्खियां हैं, मधुमक्खियां हैं। तो चलिए अगले नंबर क्वेश्चन पर बढ़ेंगे और अगला नंबर क्वेश्चन सत्ताईसवां नंबर क्वेश्चन है रेगिस्तानी टिड्डी। रेगिस्तान में जो टिड्डा पाया जाता है, टिड्डा आप लोग जानते हैं ना, टिड्डा नहीं जानते हैं तो जान लीजिए इस टाइप का जो है कीड़ा होता है एक टाइप का, आ, उसका चित्र हम बनाने में सक्षम नहीं है क्योंकि उतने बड़े आर्टिस्ट हम हैं नहीं। तो चलिए टिड्डा आप सभी बच्चे नहीं देखे होंगे तो एक बार सर्च करके देख लीजिएगा। रेगिस्तानी टिड्डी एकाकी रहेगी या यूथचारी, यह निर्भर करता है किस पर। रेगिस्तानी टिड्डी जो है बिल्कुल जो है सिंपल रहेगी या फिर यूथचारी रहेगी, ये किस पर निर्भर करेगा। तो ये, ये निर्भर करेगा भाई साहब, ये टिड्डा पर जो है निर्भर है, लेकिन इसके भोजन और जलवायु पर ये निर्भर करता है। और आप देखेंगे कि जलवायु जब अच्छी रहती है तभी जो है टिड्डा देखने को मिलता है, खास करके जब रबी फसल होते हैं तब टिड्डा देखने को मिलता है। तो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आंसर जो होने वाला है आ, वो हो जाएगा ए। तो आप सभी बच्चे ए टिक कर लीजिएगा तो अच्छी बात है, नहीं कीजिएगा तो हम कर देते हैं। ए आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हुआ। अगला नंबर क्वेश्चन है अट्ठाईसवां नंबर क्वेश्चन, लेकिन एक बार अभी तक आप लाइक नहीं किए हैं तो ये बहुत ही अच्छी बातें हैं नहीं, तो एक बार लाइक कर दीजिए सेशन को। चलिए अट्ठाईसवां नंबर क्वेश्चन है, तंत्रिका कोशिकाएं किस भ्रूणीय स्तर से बनती है। तंत्रिका कोशिकाएं किस भ्रूणीय स्तर से बनती है। तंत्रिका कोशिका के बारे में भी हमने आपको पढ़ाया है, तो हम हमारा ये काम है कि हमने आपको जो पढ़ाया उसका आंसर हम आपसे लें। तो अट्ठाईसवें नंबर क्वेश्चन का आंसर कीजिएगा। अट्ठाईसवें नंबर क्वेश्चन का आंसर कीजिएगा कि ये तंत्रिका कोशिकाएं किस भ्रूणीय स्तर से बनती हैं, एंडोडर्म से, मीजोडर्म से, एक्टोडर्म से या फिर इन दोनों से, एक्टो एवं मीजोडर्म दोनों से। तो चलिए तंत्रिका कोशिका का निर्माण किससे होता है भाई साहब, जल्द से जल्द आंसर कीजिएगा। तंत्रिका कोशिका, तंत्रिका कोशिका इस टाइप की जो है कोशिका होती है जो कि हमारे रीढ़ में पाई जाती है। तो चलिए तंत्रिका <coughs> सॉरी तंत्रिका कोशिका किस भ्रूणीय स्तर से बनती है? हमने आपको पहले ही बताया था कि पहले जो है आप किसी भी बच्चे का जन्म होता है तो सबसे पहला जो है उसका काम होता है शुक्राणु जो है आपस में क्रिया करते हैं। उसके बाद जो है थोड़ी थोड़ी उसकी जो है एक एक चीज़ें बनती जाती है, मस्तिष्क का निर्माण होता है, हाथ पैर वगैरह वगैरह, उसके ऑर्गन्स बनते हैं। तो यहाँ पर पूछा जा रहा है कि तंत्रिका कोशिका और ये सभी जो है सेल ही बनती है, ये सभी सेल का विकास होकर के उत्तक बनते हैं। हमने आपको बताया था कि कोशिका का जब विकास होता है, कोशिका का जब विकास होता है तो उत्तक बनता है। क्या बनता है? उत्तक यानी टिश्यू बनता है। और टिश्यू का विकास जब होता है तो ऑर्गन बनते हैं। क्या बनते हैं? टिश्यू का विकास होता है तो ऑर्गन बनते हैं, यानी कि हमारे शरीर के पार्ट्स बनते हैं। और जब सभी पार्ट्स मिल जाते हैं तो हमारा शरीर बनता है। तो यहाँ पर पूछा जा रहा है कि ये जो कोशिका है तंत्रिका कोशिका, इससे किसका निर्माण होता है। हम बार-बार अच्छी तरीके से समझा रहे हैं ताकि बिल्कुल फिर दोबारा इसको टच करने की ज़रूरत नहीं हो ऐसी क्वेश्चन। तो चलिए तंत्रिका कोशिका जो है एक्टोडर्म के स्तर से चालू होता है, इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर जो है सी होगा। चलिए उनतीसवां नंबर क्वेश्चन में पूछा जा रहा है हड्डी में कौन सा लवण सबसे अधिक होता है। ये क्वेश्चन का आंसर आप सभी बच्चों को पता होनी चाहिए कि कैल्शियम फॉस्फेट जो है हड्डी में सबसे अधिक पाए जाते हैं और ये जो है हड्डी को मजबूती प्रदान करते हैं। तो यहाँ पर बिल्कुल डी आंसर हो जाएगा। चलिए लास्ट क्वेश्चन आपके लिए है और इस क्वेश्चन का आंसर करने के बाद आपको ये भी बताना है कि आपने कितने क्वेश्चन का आंसर सही किया, कितने क्वेश्चन का आंसर आपने गलत किया, ये सारी चीज़ें आपको बतानी है। तो चलिए फटाफट से बता दीजिए उससे पहले कि रक्त का थक्का जमाने के लिए कौन सा विटामिन आवश्यक है। रक्त का थक्का जमाने के लिए कौन सा विटामिन आवश्यक है? चलिए फटाफट से आंसर कीजिए, जल्द से जल्द लास्ट क्वेश्चन का आंसर आप सभी बच्चे कीजिए। तो चलिए रक्त के थक्के को जमाने के लिए जो है नेफ्थोक्विनोन का यूज हम कर सकते हैं। किसका? नेफ्थोक्विनोन का यूज कर सकते हैं। तो सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो चलिए एक और बता दीजिए कमेंट सेक्शन में आप आज का क्लास आपको कैसा लगा। साथ ही साथ कोई डाउट्स हो तो कमेंट सेक्शन में लिख दीजिएगा, अगले वीडियो में उसको हम कवर कर लेंगे। और paramedical की तैयारी आप यदि कर रहे हैं तो बिल्कुल अच्छी तरीके से तैयारी करने के लिए हमने आपके सामने एक बैच लाया है, सफलता बैच। सफलता बैच की विशेषताएं ये है कि इसमें जो है सभी विषय की बेहतर तैयारी कर, यहाँ पर आपको कराई जाएगी। साथ ही साथ चैप्टर वाइज आपके क्लास होंगे जिसमें थ्योरी और ऑब्जेक्टिव दोनों के क्लासेज होंगे। और आगे की जो चीज़ें होंगी वो होगी कि थ्योरी और ऑब्जेक्टिव के क्लास कराए जाएंगे। सभी विषय का PDF नोट्स आपको साथ ही साथ मिल जाएगा। उस क्लास का प्रीवियस क्वेश्चन का भी प्रैक्टिस कराया जाएगा, मॉडल पेपर का भी प्रैक्टिस आपको यहाँ से कराया जाएगा। तो चलिए ये सारी बातें हैं, और भी जानकारी इस कोर्स से संबंधित लेनी है 7479823598 ये हमारा नंबर है, इस पर आप जरूर संपर्क कीजिएगा, सारी जानकारी आपको मिलेगी। अब यहाँ पर बात आ जाती है कि कौन-कौन से सब्जेक्ट्स आपको कराए जाएंगे। आपके सिलेबस में फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ, बायो और उसके बाद जीके, हिंदी और इंग्लिश के क्वेश्चन आते हैं। आपके सिलेबस के यही सारे सब्जेक्ट्स हैं, तो इसमें सभी सब्जेक्ट्स कराए जाएंगे और सभी के सबसे पहले जो है थ्योरी कराया जाएगा और एक थ्योरी का क्लास जो है ही खत्म होता है एक चैप्टर का, उसका ऑब्जेक्टिव आपको करा दिया जाएगा। PDF उसका आपको साथ ही साथ मिल जाएगा। तो physics, chemistry, math, bio, GK, Hindi और इंग्लिश ये सारे सब्जेक्ट्स कराए जाएंगे। इंग्लिश और हिंदी में जो है कुछ बुक्स भी होते हैं, कुछ बुक्स से भी क्वेश्चन आते हैं, वो भी आपको कराए जाएंगे। साथ ही साथ आ, कुछ स्टोरी उसके बाद नॉवेल से आते हैं, उसके बाद ग्रामर से भी क्वेश्चन आते हैं, तो ये भी आपको कराए जाएंगे। ये सारी बातें आप ध्यान रखिएगा। अब हम आगे बढ़ते हैं और आगे की चीज़ों को देखने और सीखने समझने की कोशिश करते हैं। कोर्स फ़ी के बारे में बहुत सारे बच्चों के मन में डाउट्स होंगे, तो कोर्स फ़ी जो है मात्र अभी इसका पाँच सौ निन्यानवे रुपया फ़ी है, तो जल्द से जल्द आप इसे इनरोल कर लें तो अच्छी रहेगी। चलिए आगे बात करते हैं कि कोर्स को आपको ज्वाइन कैसे करना है, लेकिन उससे पहले क्लास कहाँ चलेगा ये जान लीजिए। LGR Study का दो ऐप है, एक वाइट वाला ऐप है जिसमें बहुत सारे मटेरियल्स हैं और रेड वाले ऐप पर क्लास चलते हैं। तो आप प्ले स्टोर पर सर्च कीजिएगा LGR Study app, आपके सामने दोनों ऐप आएंगे। रेड वाले ऐप को क्लास ज्वाइन करने के लिए इंस्टॉल करनी है, वैसे नोट वगैरह लेनी है, टेस्ट वगैरह फ्री में देनी है, बिल्कुल सारी चीज़ें बिल्कुल फ्री में करनी है, नोट्स, उसके बाद Online Test. तो इसके लिए आपको क्या करना है, वाइट वाले ऐप को इंस्टॉल कर लेनी है। इस रेड वाले ऐप को इंस्टॉल कीजिएगा क्लास करने के लिए। क्लास करने के लिए इंस्टॉल कीजिएगा तो आपके सामने जैसे इंस्टॉल कीजिएगा तो आपके सामने रजिस्टर का ऑप्शन आ जाएगा। रजिस्टर पर क्लिक कीजिएगा और आगे जो आपके सामने ऑप्शन आएगा इसके बाद वो क्या आएगा भाई साहब, उसके बाद आपके सामने ऑप्शन आएगा, इस प्रकार का इंटरफेस आएगा जिसमें नेम, उसके बाद फ़ोन नंबर, जो भी चीज़ें हैं उसको फॉरवर्ड करके टर्म कंडीशन एग्री कर लीजिएगा। टर्म कंडीशन एग्री करने के बाद आप यहाँ पर कर दीजिएगा रजिस्टर। रजिस्टर करने के बाद अगला स्टेप आपके सामने आएगा कैटेगरी सेलेक्ट करने का, क्योंकि बहुत सारे क्लासेज चलते हैं तो यहाँ पर आप paramedical का क्लास लेना चाहते हैं, paramedical सेलेक्ट करके सेव कर लीजिएगा। आगे आपके सामने पेड कोर्स का ऑप्शन आ जाएगा। पेड कोर्स पर आप जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो आपके सामने आएगा बाय नो का ऑप्शन। यहाँ पर बाय नो पर जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो यहाँ से आपके सामने जो है पे ऑनलाइन का ऑप्शन आएगा। आप जैसे ही पेमेंट करते हैं आपका कोर्स जो है इनरोल हो जाएगा। तो चलिए इस पर पेमेंट करने के लिए कार्ड, यूपीआई, नेट बैंकिंग जो भी सुविधाएं आपके पास है ऑनलाइन, उससे आप पेमेंट कर सकते हैं। यदि पेमेंट करने में या फिर कोर्स से संबंधित और भी कोई जानकारी लेनी हो तो 7479823598 ये हमारा नंबर है, इस पर आप संपर्क कीजिएगा, सारी जानकारी आपको दी जाएगी। तो चलिए आज के लिए इतना ही रखते हैं। आशा करते हैं कि आज का क्लास आप सभी बच्चों को अच्छा लगा होगा। यदि अच्छा लगा होगा तो अपने दोस्तों में भी शेयर कर दीजिएगा ताकि वो भी इसका फ़ायदा उठा सके और paramedical Entrance exam में अपनी क्वालिफिकेशन कर सके। साथ ही साथ जो है एक बार सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि जो भी क्लासेज आपके सामने आए वो आपके लिए हम लेकर के आए वो उसका नोटिफिकेशन आपको मिले और वो क्लास आप जल्द से जल्द कर सके। तो चलिए आज के लिए इतना ही रखते हैं। Thank you, bye bye, tata, see you.